नमस्कार, Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल में आपका स्वागत है। बात करते हैं साप्ताहिक भविष्यफल की। 6 फरवरी से लेकर 12 फरवरी तक वृश्चिक राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, इसमें इसकी विस्तृत चर्चा की जाएगी वीडियो में। वीडियो को प्लीज़ आखिर तक देखें क्योंकि उपाय भी बताए जाएंगे। तो शुरुआत आपकी अच्छी हो रही है, रुके हुए काम आपके बनेंगे, भाग्य आपका साथ देगा। इस सप्ताह अगर आप शिक्षा से रिलेटेड कोई कार्य करते हैं या आप स्टूडेंट हैं तो आपको शिक्षा में लाभ प्राप्त होगा। कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और कोई कंपटीशन है तो उसमें भी आपको स्टार्टिंग में लाभ प्राप्त होगा। नया काम आपको कोई शुरू करना है तो आप नया काम शुरू कर सकते हैं, उसमें भी लाभ होएगा। नया कुछ करना चाह रहे थे काफ़ी समय से और आपके सोच रहे थे अच्छा टाइम आएगा जब करेंगे, तो नया कार्य शुरू करने के लिए ये सप्ताह आ गया है। इस समय आप कुछ भी नया कार्य शुरू कर सकते हैं। इस सप्ताह आपको रुका हुआ धन भी प्राप्त हो सकता है और सप्ताह के अंत के अंदर किसी परिजन का, परिवार के किसी सदस्य का स्वास्थ्य खराब हो सकता है एकदम से, उसकी भागदौड़ हो सकती है और अस्पताल जाना पड़ सकता है, उसकी देखभाल आपको करनी पड़ सकती है। या ये हो सकता है कि आपके किसी मित्र की तबीयत एकदम से ख़राब हो जाए और उसकी देखभाल करनी पड़े, उसके लिए भागदौड़ आपको करनी पड़े। इस सप्ताह अगर तारीख के हिसाब से बात करते हैं तो छः तारीख आपके उत्तम रहेगी। इस समय आपको उत्तम सफलता प्राप्त होगी। विशेष करके व्यक्तिगत प्रयास जो आपने सफलता के लिए किए गए हैं तो व्यक्तिगत सफलता आपको मिलेगी। आपके प्रयास जो भी किसी भी क्षेत्र में, व्यापार में, व्यवसाय में, नौकरी में या कंपटीशन में, उसमें आपको व्यक्तिगत सफलता प्राप्त होने का पूरा पूरा योग छः तारीख को बन रहा है। सात और आठ तारीख को भी आपके कार्य पूरे होंगे, फलित होंगे, रुके हुए काम बढ़ने का योग है। और यात्रा आपकी हो सकती है, किसी भी धार्मिक स्थल की यात्रा आप कर सकते हैं। ऐसा कुछ योग इसमें बन रहा है कि आपको धार्मिक या मांगलिक कार्य घर में हो सकता है या धार्मिक यात्रा आपकी हो सकती है और आपका सर्कल इस समय बढ़ेगा। घर में कोई मेहमान भी आपके आ सकते हैं और अगर व्यापार में आप बदलाव करना चाह रहे हैं तो ये समय उत्तम है। इस समय आप निर्णय ले सकते हैं। जो भी निर्णय आपको लेना है व्यापार में बदलाव का या किसी भी तरह का निर्णय आप लेना चाहें नए काम का, तो आप ट्यूसडे और थर्सडे को करें। मंगलवार या बृहस्पतिवार को ये कार्य कर सकते हैं। खर्चा आप करेंगे इस सप्ताह, परंतु खर्चा आप सोच समझ के करें। इस तरह के ग्रह गोचर यहाँ पे इशारा कर रहे हैं। इस सप्ताह के मध्य के अंदर नौ और दस तारीखों को बहुत ही संभल के चलना आपको, क्योंकि आप लोभ में पड़ सकते हैं। कोई व्यक्ति आपसे टकराए या कोई व्यक्ति आपके घर पे आए या कोई परिवारजन या कोई भी कुटुंब कबीले का या कोई आपके मित्र मंडली का व्यक्ति आपके घर पे आए और आपसे मिलने और वो अपने फ़ायदे के लिए आ रहा है, ये मान के चलिए।
उसको आपको न तो कोई सहयोग करना है, न आपको कोई प्रॉफिट देना। वो अपने खुद के फ़ायदे के लिए आ रहा है, उसकी बातों में आप ना आए और उसको संदेह की दृष्टि से देखें, क्योंकि उसकी चिकनी चुपड़ी चुपड़ी बातों में आके या उसके लोभ में कुछ कुछ भी ऑफ़र दे सकता है, उसके लोभ में आके आप अपना नुकसान कराएँगे। तो ये नौ और दस तारीख को लोगों से मिलते जुलते समय या घर पे आए हुए लोगों से मिलते जुलते समय सावधानी रख लें, क्योंकि लालची लोगों पे आप विश्वास करेंगे तो फिर आपका ही नुकसान होगा। इस चीज़ का ये इस पूरे सप्ताह में ये बीच का जो टाइम है, इस समय नौ दस तारीख को आपको विशेष सावधानी बरतनी है, क्योंकि किसी की भी बातों में आना, आने से आपका ही नुकसान होएगा और वो सामने वाले का फ़ायदा होगा। इस सप्ताह के मध्य में कोई कीमती सामान भी आपका खो सकता है या कोई वस्तु खो सकती है, तो अपने कीमती सामानों का विशेष करके आप ध्यान रखें। इन दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। ग्यारह और बारह तारीख कोई यात्रा होने की संभावना है, कोई धार्मिक या मांगलिक यात्रा हो सकती है और आप इसमें खर्चा कर सकते हैं। योजनाओं बनाएंगे आप, इसमें योजना बनाने में भी आपका खर्चा होएगा। तो इस टाइप का ये सप्ताह ग्रह गोचर आपको दिखा रहा है। इस सप्ताह आप एक खास चीज़ का ध्यान रखें कि आपके घर पे जो भी आए, या आप वर्क प्लेस पे हो या व्यापारी स्थल पे हो या आप अपने कार्यस्थल पे हो, कहीं पे भी आप हो तो वहाँ पे अपना काम आप बना के चलें। मन की बात आप किसी से भी न कहें, अपने दिल की, दिल में जो भी चल रहा है वो दिल की बात आप किसी से भी नहीं कहें, क्योंकि जिस प्रकार से आप दिल की बात किसी से कहेंगे तो वो गॉसिप का हिस्सा बन जाएगा और आप स्वयं भी गॉसिप का हिस्सा न बने। अपने कार्य को गति देते रहें और आपकी सफलता दुनिया देखेगी। किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है अपने दिल की बात, और नहीं ही लाउड होना है, नहीं ही अपने विचारों में मुखर होना है, यानी कि अपने विचारों को बिल्कुल स्पष्ट रूप से भी नहीं कहना है। सामने वाले को देखें, परखें और अपने मन में ही रखें। स्वभाव में कठोर भाषा का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करें, क्योंकि कठोर भाषा का प्रयोग करके आप अपने बने बनाए कार्य को बिगाड़ देंगे। इसलिए नम्रता से कार्य लें, कम बोलें और सुखी रहें। ये इस सप्ताह का मूल मंत्र है। किसी के लालच प्रलोभन में न आए। इस सप्ताह का जो उपाय है वो ये है कि आप शिव के ऊपर, भगवान शिव के ऊपर शहद और चावल चढ़ाएं और नमः शिवाय या ओम नमः शिवाय का जप अवश्य करें। इस सप्ताह अगर परहेज करना है तो वो ये परहेज बताया गया है आपको कि आप काले रंग से जितना हो सके दूरी बना के चलें, क्योंकि आपके लिए काला रंग ये सप्ताह में शुभ नहीं रहेगा। काले रंग आप बिल्कुल अवॉइड करें और दूसरे रंगों का आप चयन करें। इस तरह से ये पूरा सप्ताह बहुत ही सुख शांति से आपका व्यतीत हो जाएगा।
जो भी कुछ करना चाहेंगे आप उसके या नया कुछ करना चाहेंगे उसके लिए श्रेष्ठ समय है, आप नया कार्य शुरू कर सकते हैं। तो मंगल प्रधान वृश्चिक राशि के चंद्रमा इस समय नौवें, दसवें और ग्यारहवें भाव में चल रहे हैं। तो बारहवां चंद्रमा इनके खर्चा अवश्य ही कराएगा। सप्ताह के आखिर के अंदर इनका खर्चा हो ही जाएगा परिवार के ऊपर या किसी मेहमान के ऊपर, या यात्रा में ये जाएंगे तो यात्रा में भी इनका खर्चा हो सकता है। चंद्रमा इनके कर्म स्थान पे आ रहे हैं, इसलिए कर्म क्षेत्र में, व्यापार स्थल में या इनके जो भी नौकरी से रिलेटेड या जो भी ये कार्य करते हैं धन कमाने के लिए, उस क्षेत्र में प्रगति देखने को ये सप्ताह दिखा रहा है। कार्यस्थल पे अच्छी प्रगति होएगी, धन प्राप्ति होएगी और नए नए धन के रास्ते भी खुलते हुए नजर आएंगे, परंतु सिर्फ आपकी मेहनत से, क्योंकि व्यक्तिगत सफलता इस सप्ताह आपको अवश्य ही प्राप्त होएगी। पूरा सप्ताह अच्छी तरह से बीते, इस बीतेगा आपका। बस लालची लोगों से दूर रहें और अपने मन की बात किसी से न कहें, अपने कार्य को गति दें और फिर आपका जलवा दुनिया देखेगी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको आयु, आरोग्य और ऐश्वर्य ये सप्ताह देखे जाए, इसी शुभकामना के साथ नमस्कार।